Very very good evening to all of you. तो अब हम national income पर, इनकम मेथड पर आ चुके हैं। यहाँ से अब हमारे न्यूमेरिकल्स स्टार्ट होंगे। तो national income को कैलकुलेट करने के अलग-अलग मेथड हैं। national income को कैलकुलेट करने के लिए इनकम मेथड, एक्सपेंडिचर मेथड और वैल्यू एडिशन मेथड, ये तीन मेथड हमारे होते हैं जिससे कि हम national income को कैलकुलेट कर सकते हैं। कोई सा भी मेथड अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपका रिजल्ट सेम ही आएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे, सबसे पहले जो हम पढ़ेंगे वो है हमारा इनकम मेथड। जैसा कि नाम से ही क्लियर है, इनकम मेथड से national income का कैलकुलेशन करना। national income, मैं डोमेस्टिक इनकम की बात नहीं कर रहा हूं। तो national income मतलब कि हमारे जितने भी रेजिडेंट्स हैं हमारे, उन सब की इनकम का पता लगा करके उन सब की इनकम का हम सम कर देते हैं। मतलब हमारे जितने भी रेजिडेंट्स हैं जो वो अर्न करते हैं, जो उनकी इनकम है, उन सब की इनकम का अगर आप सम कर देते हैं तो जो रिजल्ट बनता है वो आपका national income बनेगा बाय इनकम मेथड सबके, क्योंकि आप इनकम को लेकर के चल रहे हैं। अब आपके मन में कुछ सवाल आए होंगे, कुछ सवाल ऐसे भी आए होंगे, सर सबसे पहले इतना बड़ा देश और इतनी बड़ी जनसंख्या, 130 करोड़ की आबादी, उसमें से बहुत सारे लोग होंगे जो का, जो कि कमाते हैं, उन सभी लोगों के बारे में पता लगाना कि कौन-कौन काम कर रहा है और कौन काम कर रहा है तो वो क्या कमाई कर रहे हैं, इस बात का पता लगाना, सर ये तो बहुत बड़ा चैलेंजिंग हो जाएगा, ऐसे कैसे हम national income का कैलकुलेशन कर पाएंगे? आपके मन में एक सवाल आया है, क्लियर है जी, कि किस किस के पास कहां कहां जाकर के हम इनकम को हम कलेक्ट करेंगे। तो डियर, इस चीज के, इसके आंसर के लिए इसको सिस्टमेटिकल ऑर्डर में अगर हम करेंगे तो यही चीजें हमारे लिए बहुत आसान हो जाएगी। तो सिस्टमेटिकल ऑर्डर की मैं बात कर रहा हूं, मैं उसको फॉर्मेट नाम दे रहा हूं। तो आइए पहले मैं आपको फॉर्मेट समझा देता हूं कि हम कैसे सभी लोगों की इनकम का कैलकुलेशन करते हैं। आइए जरा देखते हैं। अब जैसे मैं आपको यही बताता हूं कि मेरी इनकम सरकार के पास में, सरकार को कैसे पता होगी मैं कितना अर्न करता हूं। एक छोटा सा मैं एग्जांपल देता हूं। पहला सवाल तो आपका यही मन में आया ना कि सर सरकार कैसे पता लगाएगी कि भैया आनंद सर कितना कमाते हैं। अब आनंद सर जरूरी कि सरकार को सही आय अपनी बताएंगे, क्योंकि कोई भी अपनी इनकम तो छुपाता है तो सरकार को क्यों सच्चाई बताएगा, कोई क्यों टैक्स देगा। तो ये बात आपके मन में होगा। मैं एक उदाहरण दे लेता हूं। जैसे मान लीजिए कि एग्जाम्पल के लिए मैंने 20%, अब देखिएगा आपकी फीस मान लें, मान लें कि आपकी फीस दो हज़ार रुपये है इकोनॉमिक्स की, ठीक है। जब आप फी पे करते हैं तो हमारे पास में फीस इतनी नहीं आती है, हमारे पास में बीस परसेंट जी एस टी ये कट जाता है, दो सौ रुपये सरकार जब भी आप पे करते हैं दो सौ रुपये माइनस करती सरकार, हमारे अकाउंट में ये जो फीस है ये अट्ठारह सौ रुपये आते हैं। मेरी बात समझे, क्लियर है? इवन जब मैं आपको आ, बात करता हूँ, जब भी मैं आ, जब मेरी सैल जैसे कि मान लो कहीं भी सैलरी मैं अर्न कर रहा था, मान लीजिए कि एक टाइम, एक अभी कुछ समय पहले ही मैं अनअकैडमी पर मेरी दो लाख रुपए सैलरी थी, ठीक है जी, क्लियर है। यहाँ पर क्या होता था कि यहाँ पर उस समय उस पर टीडीएस कहते हैं जो सैलरी होती है, क्लियर है। यहाँ तो मैं कोर्स सेल कर रहा हूँ, टीडीएस, तो टीडीएस मेरा जो है वहां पर भी दस परसेंट कट जाता था, तो बीस हजार रुपये टैक्स कट जाता था। तो बच्चे पैसा है ना हमारे खाते में बाद में आता है, पहले सरकार को खबर चल जाती है कि भैया पैसा आ गया है, वो सरकार टैक्स को डिडक्ट कर देती है, then उसका पैसा पे करती है। तो हर पैसा टैक्स के प्रोसेस से पूरा होकर के निकलता है। तो इसी तरीके से सरकार को पता लग जाता है कि भैया कौन कितना कमा रहा है। क्लियर है जी? अब आपके मन में एक सवाल ये भी होगा, मुझे पता है क्या, कि सर ये जो फुटपाथ पे जो दुकान लगाते हैं सर इनका तो कोई टैक्स वैक्स नहीं करता, तो सरकार इनके बारे में कैसे पता लगाएगी कि ये कितना कमा रहे हैं? आपका ये सवाल बिल्कुल जायज़ है, जेन्युइन सवाल है। इस सवाल को मुझे दोबारा से रिमाइंड करवाइएगा, क्लियर, क्योंकि मैं एंड में एक पॉइंट लिखवाऊंगा जो कि आपके इसी क्वेश्चन से रिलेटेड होगा। हाँ जी, तो चलिए बात करते हैं हम इनकम मेथड की। तो इनकम मेथड में मैंने आपको कुछ फॉर्मेट की मैं बात करूंगा। सबसे पहले आप इस बात को समझ लीजिएगा कि national income का मतलब क्या होता है। national income का मतलब क्या होता है? national income को हम क्या लिखेंगे जब कुछ भी मेंशन नहीं हो, सिर्फ national income, तो national income को हम कहते हैं एनएनपी एट एफसी। मेरी बात ध्यान रखिएगा, सिर्फ बोले national income कैलकुलेट करो, it means क्या आपको आपसे पूछ रहा है, आपसे पूछ रहा है एनएनपी एट एफसी होता है national income का मतलब, ठीक है जी। आप देखिएगा सब कुछ पूरा पूरा आ रहा है। हाँ, what is the income method? Income method क्या है? तो इनकम मेथड में हम क्या करने वाले हैं, जितने भी हमारे रेजिडेंट्स होंगे सबके इनकम का हम सम कर देंगे और जो रिजल्ट्स आएगा वो बाय इनकम मेथड से national income आएगा। Income method measures national income from the perspective of factors income. Under this method, incomes received by all the residents, all the residents of a country for their productive service during a year are added. देखिएगा, अब मेरी बात समझिएगा, अगर कोई मांग करके अपना गुजारा करता है दान दक्षिणा से अपना गुजारा करता है, मांग करके अपना कोई गुजारा करता है, तो उसको उसकी इनकम नहीं कहेंगे। इस बात को समझिएगा, क्लियर है? अगर मैं हूं, मैं आपको सर्विस दे रहा हूं, मतलब कोई काम कर रहा हूं, बदले में मेरे मुझे पैसा मिल रहा है, तो ये इनकम है। मेरे साथ में कोई है, वो दान दक्षिणा लेकर के अपना जो है पालन पोषण कर पा रहे हैं, कोई काम बदले में नहीं करते हैं वो, तो उसको हम उसकी इनकम नहीं बोलेंगे और उसकी इनकम को national income में शामिल भी नहीं करेंगे, क्योंकि उसकी वो ट्रांसफर इनकम हो गई, हस्तांतरण आय हो गई। क्लियर है? क्यों? क्योंकि उस इनकम के बदले किसी भी तरीके का कोई गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन नहीं करके दे रहा है वो। मेरी बात समझे? और national income में शामिल कर लेंगे तो इनकम तो ज्यादा हो जाएगा, गुड्स सर्विसेज कम हो जाएगा। मेरी बात समझिएगा, क्लियर है जी? तो फिर उससे तो फिर इन्फ्लेशन और महंगाई जनरेट हो जाएगी, इसलिए हम उसको जो है एज अ इनकम कंसिडर नहीं करते, national income उसकी कोई जगह भी नहीं होती है। तो बार बार एक बात कह रहा है, of a country for their productive service during a year are added up to obtain the national income. According to this method, all the incomes that occur to the factor production by way of the wages, profit, profits, rent, interest, etc. are assumed to obtain the national income. तो ये मीनिंग है national income का। खैर मैं आपको सीधे डायरेक्ट अब फॉर्मेट पे लेकर आता हूं। देखिएगा national income का फॉर्मेट क्या है। अब आपके मन में सवाल है सर कैसे, किस किस के घर जाएं, किस किस के पास जाएं, उसके लिए फॉर्मेट पढ़ लीजिए। फॉर्मेट से कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको पता है कि कैसे हमें national income को ऐड करना है। मैं आपको कैलकुलेट भी करके दिखाऊंगा, ठीक है जी। पहले यहां देखिएगा, explain the components of factor income. तो यहां पर सबसे पहले मैं national income की बात कर रहा हूं। तो यहां पर देखेंगे आप कंपनसेशन ऑफ, देखिएगा एक फॉर्मेट आप ध्यान रखिएगा, इस फॉर्मेट को हम जो है, ये हमारा जो फॉर्मेट मैं पढ़ा रहा हूं ये आपको N D P at F C निकाल करके देगा अगर आप इस फॉर्मेट को अप्लाई करते हो तो। क्लियर है? N D P at F C आएगा, N D P at F C का फॉर्मेट दे रहा हूं। क्या? Compensation of employees, compensation of employees. तो कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज क्या होता है, इसको हम जो है सी से कंपनसेशन, ओ से ऑफ, ई से एम्प्लॉइज। तो कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज क्या होता है कि एम्प्लॉय हमारे पास में आकर के कुछ काम करते हैं, कुछ फैक्टर सर्विसेज देते हैं और इसके बदले में हम उसको कंपनसेशन देते हैं। तो कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज क्या होता है उस बात को आप समझिएगा। कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज में क्या क्या आता है, जैसे कि कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज में आता है wages and salary in cash, जो कि मुझे मेरे हाथ में तनख्वाह मिला, इसे हम क्या बोलते हैं, wages and salary in cash. तो कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय, देखिएगा मैं कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय की बात कर रहा हूं, ठीक है। मान लीजिए मुझे कैश जो पैसा मिला, वो मुझे ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज मिला कैश सैलरी। ठीक है, क्लियर है। इसे हम क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं wages and salary in cash. Clear है जी। अब साथ साथ में सिर्फ बीस हजार रुपये ही नहीं मिलते हैं मुझे, जो है आ, वहां पर रहने के लिए घर और खाना पीना वो भी मेरी कंपनी ही अरेंज करके दे रही है। क्लियर है। तो उसका खर्चा जो है रहने का दस हजार रुपये, खाने पीना मेरा पंद्रह हजार रुपये, तो मतलब चलिए तो पच्चीस हजार रुपये कंपनी ने अफोर्ड करा, या फिर मान लीजिए कुल मिलाकर के दस हजार रुपये कंपनी अफोर्ड करती है। क्लियर है। तो इसको हम बोलते हैं वेजेस। ये तो आपके पास में क्या है, इसको बोलेंगे wages and salary in cash, इसको ये बोलते हैं। और हम इस टेन थाउजेंड को बोलेंगे क्या, wages and salaries in kind, wages and salary in kind बोलेंगे इसको हम। क्लियर है जी, मेरी बात समझे? तो कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय में सिर्फ कैश नहीं, काइंड भी। ये पैसा आप देखिएगा, कंपनी किसी को दस हजार चलते फिरते किसी को दे देगी क्या कि लो भैया दस हजार कंपनी की तरफ से? नहीं, जो एम्प्लॉय काम करेगा उसी को ऊपर तो खर्च कर रही है, तो कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय में ही आता है ये, तो टेन थाउजेंड। अब आपके पास में इसके साथ साथ में कंपनी सिर्फ वेजेस सैलरी इन कैश ही नहीं देती है, compensation wages salary in kind भी देती है, और इसके साथ साथ में जो है पेंशन, क्लियर है, पेंशन भी गवर्नमेंट पे करती है। जैसे यहां पर देखेंगे आप क्या इनकम मेथड में क्या कहता है सबसे पहले आपसे, wages and salary in cash. In it includes all the monetary benefits like wages, salary, bonus, dearness, allowances, commission etcetera, जो कैश में मिलता है। क्लियर है। और इसके साथ साथ हमारा क्या रहता है, wages and salary in kind. It includes all the non monetary benefits like the rent, fee, home etcetera. Clear है। और दो हो गया। और employers contribution to social security scheme, ये क्या होता है, employer contribution to social security scheme, ये क्या है? देखिएगा जनरली क्या होता है, अगर खैर प्राइवेट सेक्टर में ऐसा देखने को तो बहुत रेयर मिलता है, बट गवर्नमेंट सेक्टर में ऐसा देखने को मिलता है। ठीक है, इसको क्या क्या होता है, जैसे मान लीजिए कि आप गवर्नमेंट जॉब में लगते हैं, किसमें बेटा आज के टाइम पर है ना, एक एमटीएस की वैकेंसी निकली हुई है, सरकारी नौकरी निकली हुई है, एसएससी के साइट पे जाइएगा, एमटीएस की वैकेंसी निकली हुई है। एमटीएस की वैकेंसी क्या होती है, एक पियोन की वैकेंसी होती है, पानी पिलाने का काम होता है, चपरासी की नौकरी होती है।
या फिर उससे थोड़ा सा पोस्ट अगर आप अच्छी क्वालिफिकेशन है, ग्रेजुएट है, तो आपको जाहिर सा ये काम नहीं दिया जाएगा, आपको फाइल वगैरह मैनेज करने का काम दिया जाएगा। तो एक बहुत लो लेवल की जॉब होती है एमटीएस की जो निकली हुई है अभी। लेकिन तीस हजार रुपये से इसकी स्टार्टिंग है, पहले महीने की सैलरी ही तीस हजार रुपये है और दो साल में प्रमोशन हो जाएगा तो आप उस कैटेगरी से बाहर निकल जाएंगे और आपकी तनख्वाह जो है वो दो से तीन साल में, टू टू थ्री ईयर आपका लग जाता है प्रमोशन का, यही तनख्वाह फिर आपका फोर्टी टू के प्लस हो जाती है। प्रमोशन तो मिलता रहता है, सैलरी हर साल इंक्रीमेंट होता है। तो बता रहा हूँ सरकारी नौकरी की कहानी देखिएगा, यहाँ एमबीए वाला बीस हज़ार रुपये के लिए इंटरव्यू दे रहा है, तीन चार चार राउंड, एक राउंड, दो राउंड, तीन राउंड, चार राउंड, पांच राउंड, क्या हुआ क्या हुआ, आपका सिलेक्शन हो गया, आपका अपॉइंटमेंट लेटर, सैलरी कितने, अठारह हजार रुपये। यहाँ देख लो, आज के टाइम में जो समझदार लोग हैं ना, वो सबसे पहले जब तक उसके पास में एज है वो पहले सरकारी नौकरी एफर्ट लगाता है। जब एज नहीं है तो प्राइवेट तो कर लेंगे जब मर्जी यार, कहाँ भाग रही है प्राइवेट नौकरी। क्लियर है जी? तो ये मैं आपको समझा रहा हूं कि यहां पर क्या होता है कि तीस हजार रुपये सैलरी आपको मिलता है। अब तीस हजार रुपये सैलरी आपको है तो मान लो सरकार ने क्या करा और तीस हजार सैलरी तो ये प्लस में दो हजार सरकार काटती है, ठीक है, पीपीएफ के नाम से, प्रोविडेंट फंड के नाम से दो हजार रुपये सरकार ने काटा। क्यों काटा सरकार ने दो हजार रुपये? अपने पास में सरकार क्या कहती है अपने एम्प्लॉय को, भाई आप लोग जोड़ के चलोगे या जोड़ के नहीं चलोगे पता नहीं, फिर बुढ़ापा आएगा जब आप हमारे यहाँ से रिटायर होकर के जाएंगे तो खाली हाथ आप जाओगे, तो हमें भी बड़ा बुरा लगेगा क्योंकि आपने पूरा जीवन हमारे काम पर दिया है, तो आप कहीं जा रहे हो तो खाली हाथ नहीं जाना चाहिए, तो हम आपका ही पैसा आपके सैलरी से कुछ अमाउंट काट करके अपने पास में रखते हैं, जिससे कि आप तीस साल की सर्विस करोगे तो आपको कंपाउंड इंटरेस्ट के साथ में, ब्याज के साथ में इतने सालों का जितना पैसा इतने साल तो रहेगा, हम आपको पैसा वापस रिटर्न करेंगे। तो लेकिन सरकार बोलती है ये तो हमने आपका दो हजार रुपये काटा है ना, तो प्लस दो हजार रुपये हम मिलाएंगे भी अपनी तरफ से, और आपकी जो सेविंग में चार हजार रुपये चला जाएगा। क्लियर है? हर महीने। क्लियर है? इसी चार हजार को क्या बोलते हैं? एम्प्लॉयर्स, एम्प्लॉयर्स जो काम पर रखता है उसका कंट्रीब्यूशन है to social security scheme, social security मिल पाए इसको आने वाले टाइम में। तो इसको, इस चीज को, इस चार हजार को नहीं, इस दो हजार को बोलते हैं हम, सॉरी चार हजार को नहीं कहते हैं, ये तो चार हजार में दो हजार तो उसका खुद का ही है। दो हजार का जो कंट्रीब्यूशन इसने अपनी तरफ से करा, ये employer contribution to social security scheme है। क्लियर है जी? मेरी बात समझे? ये भी चलते फिरते किसी को भी नहीं मिल जाता है, जो काम करेगा उसी को मिलेगा ना, जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय होगा। तो यहां पर ये क्या है, ये भी कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय में आ जाता है। तो कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय में कितने पॉइंट्स हो गए? ध्यान सुनिएगा, तीन point. Salary and wages in cash, repeat कर रहा हूं, salary and wages in cash, second salary and wages in kind, and third employers contribution to social security scheme. तो तीन तरीके की चीजें अभी तक आपके पास में आ चुकी हैं। क्लियर है?
और ये, ये जो आपके पास में तीनों मिलकर के आपका, इस पे एक पॉइंट मिस है, मिसिंग है, पेंशन, ओल्ड एज पेंशन नहीं, ओल्ड एज पेंशन नहीं, वो पेंशन जो कि दो पेंशन होते हैं, वृद्धावस्था पेंशन, ठीक है ना, विधवा का पेंशन, वो पेंशन नहीं, वो जो एम्प्लॉय को मिलता है जब काम छोड़ने के बाद, उस पेंशन की मैं बात कर रहा हूँ। तो ये चार चीजें मिला दोगे ना तो इन चारों चीजों को हम क्या बोलते हैं, कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय बोलते हैं। तो बीस हजार रुपये तो भैया तनख्वाह है, दस हजार रुपये तो भैया क्या है, आ, जो है वो इन काइंड हो गया, दो हजार रुपये कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय है, ठीक है। तो इस तरीके से कंपनसेशन दो हजार रुपये आपका कंट्रीब्यूशन ऑफ एम्प्लॉयर है, कुल मिलाकर के तीस और बत्तीस हजार रुपये कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय माना जाएगा और उस एम्प्लॉय को जो है बत्तीस हजार रुपये दिए जा रहे हैं। मेरी बात समझे? अगर एक बात ध्यान रखिएगा, पानी पिलाने के लिए पढ़ाई का क्या काम, एक बच्चे ने बहुत अच्छा सवाल पूछा है कि पानी पिलाने के लिए पढ़ाई का क्या काम। पढ़ाई का काम जो है ना, पानी ना तो पिलाने के लिए है और ना ही तो कमाने के लिए है। अब ए प्लस बी के होल स्क्वायर का भी कोई काम नहीं है आपके कमाने में, तो पढ़ाई का काम तो ना तो किसी को पानी पिलाने में है, ना तो कुछ आपका कमाने में भी कोई काम उतना नहीं है। पढ़ाई का काम होता है आपके व्यवहार में आने के लिए, आपको व्यवहारिक बनाने के लिए, आपको आपके सोचने और समझने की शक्ति को बढ़ाने के लिए, जहाँ पर आप सोच समझ सकते हो, आप दूसरों से अच्छा व्यवहार कर सकते हो, आप इतने समझदार बन सकते हो कि अगर आपको कुछ भी अगर आपके पास में नहीं है तो आप मायूस ना हो कि मैं तो सबसे नीचा हूँ, और अगर आपके पास में कुछ आ जाए तो आप इतने खुश भी ना हो कि मैं तो बाकियों से ऊपर हूँ। इस समझ को पैदा करने के लिए ही पढ़ाई का योगदान होता है। और एक एमटीएस की जॉब में अगर इस तरीके की क्वालिफिकेशन टेंथ पास क्वालिफिकेशन मांग, मांगते हैं, इसमें ग्रेजुएट एंड ट्वेल्थ भी नहीं मांगते हैं, जो टेंथ पास आउट है वो भी इस फॉर्म को फिल कर सकता है, ठीक है। लेकिन आगे जो आपको जॉब जो आपको वहां पर मिलेगा, जो सिर्फ दसवीं ही पास है और वो क्वालिफाई कर गया एग्जाम, तो उसको जो है एक तरीके से पियोन का ही काम संभालना पड़ेगा। लेकिन कोई ग्रेजुएट है और उसने इस एग्जाम को क्वालिफाई कर लिया है तो उसके क्वालिफिकेशन को देखते हुए उसको फाइल अपडेट का, फाइल का या सिस्टम पर जो है डाटा रिकॉर्ड करने के काम में उसको रख दिया जाएगा। तो जो काम को जो सौंपा जाता है वहां पर जब आपकी ज्वाइनिंग होती है तो वहां पर आपकी क्वालिफिकेशन काम आ जाती है। क्लियर है जी, समझे? तो कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय में हमारे पास में कितने पॉइंट्स हैं, जल्दी से बताइए, क्विक क्लिप आप रिस्पॉन्स करें। तो कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय में पहला पॉइंट हमारे पास में क्या जाता है, wages and salary in cash, wages and salary in kind, employer contribution to social security scheme. Clear है, समझे? एंड आपके पास है पेंशन। तो ये चार चीजें आपको मिला करके क्या बना देती है, कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय बनाती है। एक बात ध्यान रखिएगा, अगर आपको कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय दे दिया गया है और बाकी ये दो तीन चीजें भी दी गई हैं तो इन दोनों तीनों का कोई रोल नहीं है, सीधा आप कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय उठा लेंगे। मेरी बात समझे या नहीं समझे? तो क्या पिक करोगे? बात समझ रहे हो क्या बता रहा हूं मैं आपको, कि अगर आपको कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय दे दिया जाए तो बाकियों के रिक्वायर, कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय कैसे बनता है वो बताया मैंने। तो point number first plus point number two plus point number three and plus point number four, मैं लिख दिया इसको ऑलरेडी। क्या? Wages and salary in cash, wages and salary in kind, employer contribution to social security scheme and pension, इन चारों को मिला करके क्या बनता है? कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय बनता है। अगर आपको compensation of employ already given है तो इनमें से किसी की भी कोई भी नीड नहीं होगी। मेरी बात समझ रहे हैं या नहीं समझ रहे हैं? सीधा आप पिक कर लोगे कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय। और एक बात ध्यान रखिएगा कि अगर आपको कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय नहीं दिया हुआ है और दो ही चीज दी हुई है, कोई बाकी दो चीज नहीं दी हुई है, तो बाकी दो चीजों को आप जीरो कंसिडर कर लीजिए, मतलब वो है ही नहीं। मेरी बात समझे ही नहीं समझे? कुछ छोटी छोटी बातें बता रहा हूँ, उसका ध्यान रखना है आपको। अब आपको मान लो कि वेजेस, आपको कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय दिया हुआ है पचास हजार रुपए और आपको वेजेस इन कैश दिया हुआ है दस हजार रुपए, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप साठ हजार लेके बैठ जाओ, बिल्कुल नहीं। कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय में ही सब कुछ इंक्लूड हो जाता है। तो बस आप क्या करोगे, आप पचास हजार रुपए ही आप लेकर के बैठेंगे, इसका फिर कोई रूल नहीं है, ये यूजलेस इंफॉर्मेशन है आपके लिए। बात समझे ही नहीं समझे भाई? बातों को समझ पा रहे हो? क्लियर है भाई? कोई डाउट किसी बच्चे को? चलिए, तो यहां पर हमने पहला पॉइंट पढ़ लिया है। एनडीपी एट एफसी को निकालने के लिए फर्स्ट पॉइंट क्या चाहिए हमें? हमें फर्स्ट पॉइंट चाहिए कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय। अगर वो डायरेक्ट दे दे तो बहुत अच्छी बात है, सोने पे सुहागा है, उससे अच्छी कोई बात नहीं। अगर नहीं दे कोई बात नहीं, बनाना आता है, वो चार पॉइंट पकड़ लीजिए आप, ठीक है, आपका कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय बन जाएगा। अगर चार पॉइंट नहीं है, कोई दो ही पॉइंट है, दो ही पॉइंट से बन जाएगा, बाकी दो पॉइंट नहीं है तो उसको आप एज जीरो कंसिडर करें। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है? तो चलिए मैं थोड़ा कंटेंट साफ सुथरा रखता हूं ताकि आपको लर्न करने में ईजी रहे। हाँ जी, operating surplus, operating surplus point number two पर मैं आ चुका हूं। ऑपरेटिंग सरप्लस क्या है? ऑपरेट करने के बदले में किसी चीज को जो आपको मिलता है उसको हम क्या बोलते हैं? ऑपरेटिंग सरप्लस बोलते हैं। हाँ जी सचिन अरोड़ा जी पूछिए।
हेलो
हाँ सचिन पूछिए।
सर, आपने स्टार्टिंग में एनएनपी एट एफसी लिखवाया था, एनडीपी एट एफसी।
बिल्कुल सही। अब देखिएगा, इनका सचिन अरोड़ा जी का एक क्वेश्चन है कि सर आपने national income कैलकुलेट करना सिखा रहे थे और national income का मतलब आपने कहा था कि एनएनपी एट एफसी होता है, लेकिन आप तो हमें एनडीपी एट एफसी का फॉर्मेट बताने लग गए। बच्चे पहले हमें ना एनडीपी एट एफसी, देखिएगा आपसे पूछूंगा मैं एनएनपी एट एफसी बताओ क्या है national income, लेकिन अगर मैंने आपको एनडीपी एट एफसी आपने कैलकुलेट कर लिया तो क्या इसमें चेंजेस कर करके आप एनएनपी एट एफसी नहीं निकाल सकते हो?
निकाल सकते हैं।
तो बस पहले हमें एनडीपी एट एफसी निकालना होगा इनकम मेथड में, सबसे पहले यही निकलता है, उसके बाद चेंजेस करते हैं, फिर हम इसको हम एनएनपी एट एफसी पर लेकर के जाते हैं, या जो भी पूछ रहा है हम उसमें लेकर जाते हैं। वो आगे का सवाल है, वो आगे मैं आपको और अच्छे से क्लियर करूंगा। तो इसमें बस क्या करना है, मुझे ये फाइंड करना है, ये मेरे पास में गिवन है क्योंकि ये निकालना मैं सिखा ही रहा हूँ आपको। तो पहला लेटर सेम है, दूसरे लेटर के लिए एन एफ आई इसमें होता है, तो प्लस क्या कर देना है, बस आपको एन एफ आई ए कर दोगे तो देन आपके पास में आप आ जाओगे अपने national income पर, N N P at F C पर। तो ये बात का काम रहेगा हमारा। अभी पहले हम क्या सीखेंगे, पहले हमें N D P at F C निकालना आ जाए, ठीक है जी।
ठीक है, थैंक यू।
हाँ जी, तो हम बात किसकी कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं यहाँ पर ऑपरेटिंग सरप्लस की। ये क्या होता है, अब आप, अब आप कहोगे कि सर ठीक है मैं जा रहा हूं सबकी इनकम पूछने के लिए, मैं चलो ठीक है जाओ। तो सर मैं ऐसे लोगों को ले लेता हूं जो कि भैया सबसे पूछता हूं भैया आपकी तनख्वाह कितनी है, तो उनकी इनकम को ले लेते हैं अगर हम, तो ये हो गया wages and salary in cash. हम बताएंगे कि भैया national income निकाल लिया, निकाल लिया, अरे नहीं निकाला अभी, बहुत सारे लोग हैं जिनकी इनकम आपने ली नहीं। आप एक के घर पे गए, बोला भैया कितने रुपए कैश आपकी सैलरी आई, कहता भैया नहीं आई, कोई कैश नहीं आया। आप कहोगे यार कोई कैश नहीं आया, मतलब आप नहीं कमाते? कहता कमाता तो हूं मैं। बोलता भाई कैश में कुछ नहीं आता, मेरा रहना खाना पीना सब कंपनी करती है। तो भैया अब वो वाली आमदनी तो आपकी रह गई ना, मिस हो गई ना, तो इसलिए आपको wages and salary in kind भी तो पकड़ के चलना था। मेरी बात समझे या नहीं समझे? तो इन सभी पॉइंटों को लोगे तो सबकी इनकम आपकी आ जाएगी। अब आप कहोगे मैंने कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय ले लिया, wages and salary in cash भी ले लिया, वेजेस सैलरी इन काइंड भी ले लिया, और मैंने employer contribution to social security scheme भी ले लिया, और मैंने पेंशन भी ले ली। कुछ लोगों से आमदनी पूछे भाई कितना कमाते हो, वो कहता भाई नहीं। क्या आपके कैश कितना आता है? कहता नहीं कोई कैश नहीं आता है। आप कहते हो अच्छा भैया इन काइंड क्या आता है? आप कहते हो कोई काइंड भी नहीं आता है। अच्छा भैया क्या एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन है? कहते नहीं भैया कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है। कहते भाई फिर कहाँ से गुजारा चलता है? कहते पेंशन आता है जी, पेंशन आता है। तो फिर आपको पेंशन भी लेके चलना है ना लोगों। पेंशन किनका? जिसको जिसको जॉब के बदले में एक टाइम पर पेंशन मिल रही है। तो ऐसे अगर सबके इनकम को लेके लेना है अगर आपको, तो आपको हर, हर आपको जो है आयाम पे जाना पड़ेगा, आपको हर एक जगह पे जाना पड़ेगा, हर एलिमेंट्स को देखना पड़ेगा। तो आपको इन कैश वाले को भी काउंट करना है, इन काइंड वाले को काउंट करना है, एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन काउंट करना है, और आपको, आपको पेंशन काउंट करना है। तो अब आप चारों काउंट करने के बाद आप कहते हैं भैया मैंने तो national income कैलकुलेट कर लिया, मैंने सबको ले लिया, सारे गिन लिए। मतलब भाई सारे नहीं गिने, बहुत लोग रहते हैं अभी भी। आपको क्या बहुत लोग कौन रहते हैं? मैं जरा पता करो। आप एक व्यक्ति के पास गए, भैया wages salary in kind in cash क्या? कह रहा कुछ भी नहीं है। इन काइंड क्या है? कुछ भी नहीं है भाई।
अच्छा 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 एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन क्या है? कुछ भी नहीं है। अच्छा पेंशन नहीं, वो भी नहीं है। अरे भाई फिर क्या है भाई, फिर क्या इनकम है? मांगते मांगते होगे किसी से? नहीं, वो भी नहीं माँगता, कमाता हूँ। फिर भाई कहाँ से? तो वो कहेगा कि मुझे जो है ना अपने प्रॉपर्टी से इनकम आती है, रेंट के तौर पर इनकम आती है मुझे, रेंट मुझे मिलता है, इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी। तो ऑपरेट, कोई चीज मैंने ऑपरेट कर रखा उससे इनकम आती है। तो आपने तो ऐसे लोगों की इनकम को देखा ही नहीं है अभी तक तो। तो इसलिए ऑपरेटिंग सरप्लस में क्या होता है कि कोई चीज आप ऑपरेट कर रहे हो उसके बदले में आपको इनकम मिल रही है। आप बेसिकली दो चीजें ऑपरेट कर सकते हो, एक क्या, एक इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी, एक प्रॉपर्टी को ऑपरेट करने के बदले में आपको इनकम मिलता है, और एक इनकम फ्रॉम एंटरप्रेन्योरशिप, या तो आप बिजनेस ऑपरेट कर रहे हो, अगर आप प्रॉपर्टी ऑपरेट कर रहे हो तो आपको रेंट मिलता है, रॉयल्टी मिलता है और इंटरेस्ट मिलता है। अगर आप प्रॉपर्टी को अगर आप ऑपरेट कर रहे हो तो देखिएगा इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी क्या होता है, आपने या तो आपकी प्रॉपर्टी में या तो आपने किसी को लैंड दे रखा है तो रेंट मिल जाएगा, अगर आपने अपनी गुडविल किसी को दे रखी है तो आपको उसके बदले रॉयल्टी मिल जाएगी। क्लियर है? देखिएगा ऐसी चीज को किराए पर चढ़ाना जिसको देखा छुआ जा सकता है उसको कहते हैं रेंट, और ऐसी चीजों को किराए पर चढ़ाना जिसको देखा और छुआ नहीं जा सकता है, सिर्फ महसूस किया जा सकता है, उसको बोलते हैं रॉयल्टी। फॉर एग्जाम्पल मान लो शिक्षा धाम, कोई चाहता है कि मैं शिक्षा धाम के नाम से कोई ऑफलाइन क्लासेस कहीं पर du के आसपास ओपन कर लूँ, तो लेकिन वो ऐसे तो कर नहीं सकता क्योंकि हमारा तो हम उसके लिए क्लेम कर देंगे। तो वो हमसे क्या कहेगा, सर हम आपके जो है ना आपके कंपनी का नाम इस्तेमाल करना चाहते हैं। तो फिर हम कहेंगे, वैसे अभी तक हमने किसी को भी कोई भी franchise all over India level पे हमने बिल्कुल भी नहीं दी है, हंड्रेड परसेंट ये हमारे पास में और हमारे कंट्रोल में ही है। क्लियर है, समझे? अगर इस नाम से कोई भी खुला हुआ है आसपास या जो भी कुछ कहते हैं वो फ्रॉड है। ठीक है जी, आए दिन सिचुएशन आती रहती है। लेकिन मान लीजिए एक एग्जांपल समझाने का कह रहा हूँ कि हमने अपना जो है बोला ठीक है यार आप नाम यूज़ कर लो, बदले में मुझे इतने रुपए चाहिए, तो मैं वहाँ पर क्या ले रहा हूँ, वहाँ पर मैं रॉयल्टी ले रहा हूँ। अगर मैं कहता हूँ मेरी ज़मीन ले लो इतने चाहिए, वहाँ रेंट ले रहा हूँ, नाम ले लो इतने पैसे चाहिए, वो रॉयल्टी हो गया। तो इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी से क्या क्या इनकम जनरेट हो सकती है, रेंट हो सकता है, रॉयल्टी हो सकता है, और अगर मैंने किसी को कैपिटल दिया तो उससे क्या मिलेगा मुझे, इंटरेस्ट मिलेगा। तो बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे जो रेंट से अर्निंग कर रहे हैं, कुछ ऐसे लोग जो रॉयल्टी से अर्निंग कर रहे हैं, कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो कि इंटरेस्ट से अपना गुजारा कर रहे हैं। क्लियर है? तो ये भी तो इनकम का पार्ट है। अगर आप इनकम ले रहे हो तो क्यों आप सिर्फ सैलरी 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 कर रहे हो, क्योंकि इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी और इनकम फ्रॉम एंटरप्रेन्योरशिप से भी तो आता है। इट मींस ऑपरेट करने के बदले में भी तो इनकम जनरेट होता है। अगर आप ये सोच रहे हो तब तक कि सबकी इनकम सम कर लो, भैया सबकी इनकम मतलब सबकी सैलरी, भैया सैलरी तो एक एम्प्लॉय की होती है ना, पूरा भारत एम्प्लॉय थोड़ी है। मेरी बात समझे? वो तो सिर्फ फर्स्ट पॉइंट था जहाँ पर आप एम्प्लॉय पे फोकस थे। अब आप आ जाइए ऑपरेटिंग सरप्लस पर, और हम यहाँ पर ऑपरेटिंग सरप्लस में किन किन चीजों ऑपरेट कर रहे हैं, income from property and income from entrepreneurship. Income from property में क्या क्या चीज आती है, रेंट, रॉयल्टी एंड इंटरेस्ट। और इनकम फ्रॉम एंटरप्रेन्योरशिप में क्या आता है बच्चा बच्चे, इनकम फ्रॉम इंटर एंटरप्रेन्योरशिप में क्या आता है, प्रॉफिट आता है। अब आप प्रॉफिट को जरा ध्यान से समझ लीजिएगा, प्रॉफिट को मजाक मत लगाइए, ध्यान से सुनो। भैया मुझे एक लाख रुपए मुझे, मुझे प्रॉफिट हुआ, समझिएगा पहले क्या हुआ।
हाँ जी, मैं क्या करता हूं, प्रॉफिट मुझे हुआ एक लाख रुपए का, ठीक है जी। मैंने इस पे क्या करा, कॉर्पोरेट टैक्स पे कर दिया बीस हजार रुपए, ठीक है। कितना बचा, अस्सी हजार रुपए, क्लियर है। ये अस्सी हजार रुपए। उसके बाद फिर मैंने क्या करा, मैंने फिर रिटेन अर्निंग मतलब अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट, मतलब कि रिजर्व, एक ऐसा पैसा, प्रॉफिट जब भी होता है पहले तो टैक्स भर देते हैं, उसके बाद जो बचता है तो सारा का सारा हम खर्चा नहीं कर देते हैं, कुछ पैसा प्रोविजन बना करके रख लेते हैं ताकि वक्त पे कंपनी को काम आएगा। बात कंपनी से रिलेटेड है ना, एंटरप्रेन्योरशिप, तो कंपनी के भविष्य में कुछ पैसा रिस्क के टाइम पर कुछ काम आ जाएगा। तो मान लो इसमें से मैंने दस हज़ार रुपये रख लिया कंपनी के नाम पर, बचा कितना, बचा मेरे पास में सत्तर हज़ार रुपये। क्लियर है जी। इस सत्तर हज़ार को मैं क्या बोलूँगा, सत्तर हज़ार को मैं बोलूँगा डिविडेंड। डिविडेंड इसको हिंदी में कहते हैं लाभांश, ठीक है जी, क्लियर है। प्रॉफिट इसको हिंदी में बोलते हैं लाभ, क्लियर है। इसको हम हिंदी में बोलते हैं निगम कर, ठीक है। और, आ, रिटेन अर्निंग इसको हम बोलते हैं अवितरित आय, ठीक है ना, अवितरित आय। तो देखेंगे यहां पर, तो मेरा प्रॉफिट एक लाख रुपए है, कॉर्पोरेट टैक्स मेरा बीस हजार रुपए है, और मेरा रिटेन अर्निंग दस हजार रुपए है, और मेरा जो है डिविडेंड जो बटेगा वो ये बटेगा सत्तर हजार रुपए। मेरी बात समझे? तो अब आप एक बात देखिएगा जरा, बताएं मुझे कि डिविडेंड कितना है। इसको अलग पेज पे लेके बताता हूं मैं आपको, बताइए जरा डिविडेंड कितना है। डिविडेंड मेरा जो है वो है सत्तर हजार रुपए, क्लियर है। अब बताइए जरा मेरा जो है, अ, रिटेन अर्निंग अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट कितना है, दस हजार रुपए। चलिए अब मेरा बताइएगा कॉर्पोरेट टैक्स कितना है, बीस हजार रुपए। क्लियर है। जब आप इन तीनों को ऐड कर दोगे ना, इन तीनों को जब आप ऐड कर दोगे तो जो आपका रिजल्ट आएगा ना, जब आपका रिजल्ट आएगा, इस रिजल्ट को ही हम क्या कहेंगे, इसी को हम बोलेंगे प्रॉफिट। तो पता लगा प्रॉफिट का फार्मूला क्या हुआ, तो profit equals to, profit equals to it means लाभ बराबर में क्या होगा आपका, आपका होगा डिविडेंड plus retain earning plus corporate tax. Clear है? अगर प्रॉफिट सीधा सीधा दे दे तो अच्छी बात है, अगर नहीं दे तो प्रॉफिट को कैसे क्रिएट करोगे? इन तीनों को ऐड कर करके प्रॉफिट बनाया जाएगा। अगर प्रॉफिट भी दे रहा है, साथ में इनमें से कोई जानकारी भी दे रहा है, उन जानकारी से कोई मतलब नहीं है। जो मेरा काम था प्रॉफिट का तो प्रॉफिट आ ही गया, तो बाकी के पीछे जाने की जरूरत नहीं है। अगर प्रॉफिट नहीं है तो इन तीनों से बनाओगे, तीनों नहीं है तो दो है तो दो से ही बना लोगे प्रॉफिट। समझे या नहीं समझे? क्लियर है जी? तो प्रॉफिट को समझे? तो ऑपरेटिंग सरप्लस, तो कितनी चीजों को ऑपरेट करते हैं? Income from property like rent, royalty and interest, and income from entrepreneurship like profit, and profit equals to corporate tax, undistributed profit and dividend. Clear है जी? बात समझ में आया या नहीं आया? बताओ जी। हाँ, ऑपरेटिंग सरप्लस तो हो गया हमारा। अब ये एक एक पॉइंट्स को क्लियर करा है मैंने यहाँ पर। यहाँ पर मैंने प्रॉफिट को अच्छे से डिफाइन करा है कि कॉर्पोरेट टैक्स होता है, डिविडेंड होता है और रिटेन अर्निंग होता है, मैंने बताया। अब आप मुझसे कह रहे थे ठीक है सर, आपने सबको ले लिया, जो लोग नौकरी पे काम कर रहे हैं, कोई पेशेदार है, उनकी आपने वेजेस सैलरी इन कैश वालों की ले ली, काइंड वालों की भी ले लिया आपने, आपने एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन में ले लिया, और आपने एक पेंशन जो पेंशन पे है वो आपने उनका भी ले लिया। सर अगर ये नहीं थे तो आप कंपल्शन ऑफ एम्प्लॉय था तो आपने डायरेक्ट वही ले लिया, इन चारों की फिर कोई रिक्वायरमेंट ही नहीं थी। ठीक है सर, आपने सभी कमाई करने वाले को गिन लिया, और सर आपने तो उनको भी गिन लिया जो कि ऑपरेट करने के बदले में इनकम अर्न कर रहे थे, लाइक प्रॉपर्टी से, जैसे कि कोई लैंड से रेंट कर रहा है, कोई गुडविल के बदले में रॉयल्टी ले रहा है, या फिर कोई जो है वो इंटरेस्ट अर्न कर रहा है, तो आपने इन, इन सब की भी इनकम ले ली, इवन आपने एंटरप्रेन्योर की भी इनकम ले ली। सर सबकी इनकम आ गई, लेकिन मेरा सवाल अभी भी वही है कि सर जो रेड़ी पटरी वाले जो बेचारे कमाते हैं उसके आय का तो पता कैसे लगेगा? एक कंपनी है वो तो रजिस्टर होती है, उसका तो टैक्स वगैरह कटता है, सरकार को पता लगता है किस पे कितना टैक्स लग रहा है। क्लियर है? रेंट भी रहता है, सबका हिसाब किताब रहता है गवर्नमेंट के पास में, लेकिन इनकी इनकम क्या है? तो ऐसे लोगों की इनकम का एक्यूरेट बिल्कुल अंदाजा नहीं लिया जा सकता है, ठीक है ना। इसको सिर्फ एक एस्टिमेशन ही लिया जा, जा सकता है, इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं, मिक्स इनकम बोल के नाम से जाना जाता है कि एक एस्टिमेशन, एक आइडिया लिया जाता है, वो मिक्स इनकम हो गया, जो कि सेल्फ एम्प्लॉयड लोग होते हैं जो अपने आप को खुद ही काम पर रख लेते हैं या फिर प्रोप्राइटरशिप में जो काम करते हैं, मतलब सोल प्रोप्राइटर आप बोल सकते हैं, मतलब एक सिंगल इंडिविजुअल आप जो है सेलर बोल सकते हैं। ठीक है जी, क्लियर है बच्चे, समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है बताओ जरा।
तो अब आप इस चीजों को अगर आप ऐड कर दोगे तो मैं यहाँ पर आपका एनडीपी एट एफसी का डायरेक्ट आपको एक बात बता देता हूं। आपके पेपर में ना बच्चे कई बार ऐसे सवाल बहुत बार आए हैं कि explain the method of the national income and income method. आपको इनकम मेथड को बोलेगा बताओ, तो इनकम मेथड में आपको क्या करना पड़ेगा, पहले आपको एनडीपी एफसी का फॉर्मेट लिखना पड़ेगा, वही जो मैंने लिखवाया है। देन समराइज करते हैं क्या क्या रहता है, मोटा मोटा कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज अगर डायरेक्ट है बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो बना लोगे चार आइटम को जोड़ करके, ठीक है। रेंट एंड रॉयल्टी, ये एक ही चीज़ होती है रेंट एंड रॉयल्टी, ध्यान रखिएगा, अलग अलग नहीं दिया हुआ होता है। रेंट एंड रॉयल्टी, इंटरेस्ट ले लेना साथ में, और आप प्रॉफिट ले लेना, ठीक है, और मिक्स इनकम ले लेना, सीधी सीधी सी बात है। आपको पता है कि ये प्रॉफिट कैसे बनता है, दिया तो अच्छी बात है, नहीं है तो आप बना लीजिएगा। इससे क्या आ जाएगा आपका एनडीपी एट एफसी आपका आ जाएगा, ठीक है जी, क्लियर है। अब आप क्या करने वाले हैं, एनडीपी एट एफसी आपके पास में आ गया। आपको मैं फाइंड क्या करने के लिए कह रहा हूँ, फाइंड करने के लिए कह रहा हूँ मैं आपसे एनएनबी एट एफसी, ठीक है। और आपके हाथ में क्या आ गया, आपने क्या कैलकुलेट कर लिया, एनडीपी एट एफसी निकाल लिया। जो चीज़ फाइंड करनी है लेफ्ट पे और जो चीज़ आपको गिवन है वो राइट पर। मैंने क्या सिखाया था, चेंज, फर्स्ट लेटर कभी भी चेंज करते हैं तो डैप का यूज होता है। तो बताइए फर्स्ट लेटर तो सिमिलर ही है, चेंज करने की रिक्वायरमेंट ही नहीं है। सेकंड लेटर को चेंज करने की रिक्वायरमेंट है, तो सेकंड लेटर को चेंज करते हैं तो एनएफआईए का यूज होता है। लास्ट क्लास में पढ़ाया था मैंने आपको। अब एनएफआईए इसमें ऐड होगा, जो भी काम करोगे राइट में करोगे, तो इससे पूछेगा इस पे नेशनल में एनएफआईए होता है, होता है, तो प्लस क्या कर दोगे आप, एनएफआईए कर दोगे। क्लियर है जी। एंड थर्ड तो सेम रहता है, एंड ये आपका एफसी भी सेम है, तो कुछ करने की जरूरत नहीं। आपने जो एनडीपी एट एफसी निकाला उसमें बस एक एनएफआईए टर्म्स लेकर के उसको क्या कर देते हैं आप, ऐड कर देते हैं और आपका काम खत्म हो जाता है। मेरी बात समझे या नहीं समझे, क्लियर है बच्चे, बताइए जरा। क्वेश्चन कुछ किस तरीके का होगा आपके सामने, आपके स्क्रीन पर जैसे आप देख सकते हैं यहां पर कुछ इस तरह के क्वेश्चंस आपके पास में रहेंगे। अब यहां पर चलिए क्वेश्चन अगर मैं डाल दूंगा तो आपके आज की क्लास की खूबसूरती बढ़ जाएगी। ठीक है भैया, पूछ क्या रहा है, calculate national income by income method. चलिए national income मींस क्या कैलकुलेट करना है आपको, N N P at F C calculate करने के लिए कह रहा है भैया बाय इनकम मेथड। तो भैया बाय इनकम मेथड में सबसे पहले सबसे पहले हम तो एनडीपी एट एफसी ही कैलकुलेट करते हैं जो फॉर्मेट के अकॉर्डिंग। तो एकदम से सब कुछ कुछ भी मिक्स मत कर लेना। First point compensation of employee ढूंढेंगे, बाकी जो पड़ा हुआ है रहने दो ना, सब नंबर आएगा सब देखेंगे। भैया कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय है क्या, कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय मिल गया बच्चे, कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय मिल गया है, कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय 250। मेरी बात समझे, आप इसको ऐसा लिख सकते हैं पहले क्या, फिफ्थ पॉइंट ऐसा लिख दीजिए, पूरा लिखने की जरूरत नहीं है। क्लियर है। और जहां पर नीचे लिख दो साथ साथ 250। क्लियर है? फर्स्ट पॉइंट तो कंप्लीट। अगर नहीं होता ना कंपोजिशन ऑफ एम्प्लॉय तो फिर मैं वही काम करता, वेज एंड सैलरी इन कैश लेता, वेज एंड सैलरी इन काइंड लेता, एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन लेता, इन सारी चीज़ों को लेकर के फिर मैं बनाता, समझे? बट अच्छी बात है कि यहाँ पर है। चलिए दूसरी बात, अगर मुझसे यहाँ पर सेकंड पॉइंट क्या है, second point operating surplus, income from property and income from entrepreneurship. Income from property में क्या क्या आ जाता है हमारा, रेंट एंड रॉयल्टी एक चीज है, प्लस इंटरेस्ट, दो चीजें आ जाती हैं, और वहां पर प्रॉफिट, प्रॉफिट है तो अच्छी बात है, नहीं तो उसको भी बना लेंगे। ठीक है, देखते हैं पहले क्या क्या इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी लेते हैं। रेंट, रेंट मेरे पास में है, क्लियर है, प्लस रेंट है मेरे पास में, और रेंट क्या है मेरे पास में 75, ठीक है, और इंटरेस्ट, इंटरेस्ट भी है मेरे पास में। मैं मेरे दिमाग में बिल्कुल सिस्टमेटिक ऑर्डर में चल रहा हूँ। इंटरेस्ट क्या है 25, तो प्लस इंटरेस्ट कहाँ पर है 11 पे है, तो जो बच्चे क्या है 25, ठीक है, क्लियर है। इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी आ गया एंड इनकम फ्रॉम अब आपका एंटरप्रेन्योरशिप, प्रॉफिट, प्रॉफिट चाहिए, प्रॉफिट डायरेक्ट प्रॉफिट है, अगर नहीं होता डायरेक्ट तो मैं बनाता कैसे, retain earning, undistributed, sorry undistributed profit जिसे रिटेन अर्निंग कहते हैं, कॉर्पोरेट टैक्स एंड डिविडेंड से बना लेता, बट अगर है तो अच्छी बात है। तो प्लस क्या है मेरे पास में 14, और 14 पे क्या है मेरे पास में 100। क्लियर है, सॉल्व करते हैं यहाँ पर हम। NDP at FC equals to कितना आ जाएगा मेरे पास में, ये 100 और 100, 200 और 200, 450 आ गया, 450 करोड़, क्यों करोड़ में दिया होगा ये अमाउंट, रुपीज इन करोड़। ठीक है जी, क्लियर है। आगे करोड़ में अब आपसे प्यारे पूछ क्या रहा है, पूछ तो आपसे national income पूछ रहा है, तो मुझसे जो पूछ रहा है मैं बड़े प्यार से इसको लिखूंगा N N P at F C पूछ रहा है, और मेरे हाथ लग चुका है N D P at F C. तो बस एक काम करना है, एन एफ आई ए इसमें ऐड करना है। तो बस मैं N N P at F C और ये N D P at F C मेरे पास पे कितना है 450 करोड़, प्लस मैं क्या करूंगा N F I A, N F I A को जरा ध्यान से पढ़ेंगे, net factor income from abroad क्या है, माइनस का 5 है, तो यहां पर क्या होगा माइनस का 5 होगा। क्लियर है जी, मेरी बात समझे, कोई डाउट भैया? तो यहां पर मेरे पास में N N P at F C कितना आ गया, ये फिर माइनस का 5 हो गया, तो ये हो जाएगा 445 करोड़। बताओ भैया हाँ या ना, समझ में आया या नहीं आया? क्लियर है जी, बताइए, क्लियर है? ओहो अच्छा हो याद दिलाया यार, एक गड़बड़ तो कर दी हमने इसमें। हमने क्या करा, मिक्स इनकम नहीं लिया बच्चे, जो थर्ड पॉइंट था। मिक्स इनकम कहाँ है, कहाँ है mix income? Mix income of self employed वाले को ही मिक्स इनकम होती है, रेडी पट्टी वाले जिसको सेल्फ एम्प्लॉयड बोलते हैं। प्लस क्या होगा हमारा, प्लस सेकंड कितना है हमारा 35, और ये कितना होगा 450, 485। क्लियर है जी, 485।
चार सौ पिचासी, और ये कितना हो जाएगा मेरा, ये मेरा हो जाएगा 480 करोड़। अब सही है, क्लियर है जी? कोई डाउट? समझ में आ गया? आप बताइए जरा, national income निकालना आपको आया या नहीं आया, बताइए जरा, कर पा रहे हैं न्यूमेरिकल्स को? ठीक है, तो अभी हम आएँगे, अभी बहुत कुछ पढ़ेंगे भैया। ये पूरा आपका है ही क्या मैक्रो, मैक्रो का मतलब ही national income होता है, हर जगह national income, हर चैप्टर national income. तो आइए पहले इनकम मेथड को हम प्रैक्टिस करेंगे, इसको समझेंगे, सीखेंगे। अगली कक्षा में फिर हम एक्सपेंडिचर मेथड पे जाएँगे, फिर हम वैल्यू एडिशन मेथड पे जाएँगे, सब चीज़ें हम जो है अपना करते चले जाएँगे। ठीक है जी, क्लियर है? समझ में चीज़ें आ रही हैं? और हाँ जी, एक चीज़ और है कि आपका जो है रेफरल इस समय जो चल रहा है, आप वो जो था वो रेफरल अभी भी हम कंटिन्यू कर रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट वैसे भी क्वारी में हैं, और अब आप लोगों का जो है सिक्स सेमेस्टर वाले बहुत सारे आपके दोस्त होंगे, फ्रेंड होंगे, जो कि आपसे पूछते होंगे या फिर आप उसको गाइड करते होंगे, तो नहीं करते तो आप उसको गाइड कीजिए, और जो रेफरल है वो आपको जो है वो आपको मिलेगा, और जिस जो भी जिसके भी कॉन्टैक्ट में आप उनको आप रेफरल जो है कॉन्टैक्ट करके अपना रेफरल लीजिए, लेकिन नए स्टूडेंट, एग्जिस्टिंग स्टूडेंट नहीं होने चाहिए। क्लियर है जी? मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। Thank you ji, thank you so much.